ये अगली बार की जो स्मैकडाउन होने वाले, ये तो पक्का भाई साहब लोग जो है आँख खोल के देखने वाले हैं, because triple M यानी कि जो वो max dupri की फैक्शन है या फिर उसका फैशन शो कह लीजिए, उसमें एक लड़की आने वाली है। हम्म, आप तो देखो भाई साहब अगले हफ्ते की स्मैकडाउन की क्या व्यूअरशिप आती है। और अगले हफ्ते brock lesnar भी आ रहा है, तो भाई देख लेना, अगर क्रेडिट brock lesnar को दिया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, क्योंकि क्रेडिट जाएगा सिर्फ उसको। <laughs>
Four, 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 four.
तो यस, मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं 3dxchetan एंड आज के क्वांटम, क्वांटम क्वेश्चंस और कमेंट्स को मिला के क्या ही बोला मैंने, वाह। 17, uh, मायावंशी कीर्तन ने लिखा कि I think the mystery man in WWE promos will play a role in last man standing match in SummerSlam. Well, Roman Reigns versus Brock Lesnar का last match, do you really want कि कुछ ऐसा हो सो that हमें ये जो है एक और एक्सटेंड होता दिखाई दे जाए कि नहीं भैया ये लास्ट नहीं था क्योंकि इसमें ये चीज़ें हो गई थी तो हमको इसको wrestlemania में अनफॉर्चुनेटली शिफ्ट करना पड़ेगा। करेंगे भी वो, वो सीधा wrestlemania में ही ना, तो ऐसा भी नहीं कि रॉयल रंबल वम्बल, नहीं नहीं, सीधा wrestlemania में। तो as much as I think कि हाँ भैया स्टोरी लाइन इंटरेस्टिंग हो सकती है, उसका इंट्रोडक्शन अच्छा हो सकता है इस मैच से आके, I just don't want that because इसको जो है Roman Reigns versus Brock Lesnar को क्लीन तरीके से ख़त्म होने दो भाई। क्यों ज़बरदस्ती बीच में पंगे करने हैं भाई, उस, उस बंदे को किसी और स्टोरी लाइन में डाल, मैं तो कह रहा हूँ थ्योरी को पिटवा दो, ठीक है, मैं अपने दोस्त की कुर्बानी देने को तैयार हूँ बस, लेकिन रोमन वर्सेस ब्रॉक में भाई कोई भी एक सुई भी नहीं आनी चाहिए। व्हाट्सएप मस्ती ने लिखा, वाह क्या नाम है भाई, व्हाट्सएप मस्ती ने लिखा है कि मैड कैप और थ्योरी को नेक्स्ट बिग स्टार बनना चाहिए, दोनों की physics, physics, charisma, moves, wrestling सब बेस्ट है। और ये तो मेरे को लगता है कि सिर्फ दो के ही हैं अभी तो। जो एनएक्सटी का जो अगला बैच तैयार हो रहा है ना भाई, वो भी बड़ा बड़ा भयंकर है। ग्रेसन वॉलर ले लो, कार्मेलो हेज ले लो, और फिर अपना वो ब्रॉन ब्रीकर ले लो, भाई साहब ये सारे के सारे जो टैलेंट है ना, मुझे तो लगता है कि wwe का नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए हमें तीन चार टॉप स्टार्स तो एटलीस्ट इसमें से देखने को मिल ही जाएंगे। अजय कुमार ने लिखा कि if Chetan is next member of maximum male model तो मजा आ जाए। <laughs> आ, किसे आएगा वैसे मजा ये भी तो बताओ, ये तो आपने बताया नहीं, क्योंकि अगर मैं बना तो किसी और को तो मजा आने वाला नहीं। हाँ मेरे को जरूर आ जाएगा। वैसे मंसूर का मासुआ हो गया और क्या मासे हो गया मेस का, मेरा क्या होगा, चैतुआ। <laughs> चैतुआ भाई क्या नाम है। <laughs> लोकेश विधाते ने लिखा कि in future Theory will be the tribal man with counsellor Paul Heyman and Vince McMahon will be his Jey Uso. <laughs> By the way आपने मजाक मजाक में ना एक बड़ी डेडली कॉम्बिनेशन बना दिया भाई, मतलब जिसके पास पॉल हेमन और विंस मैकमैहन की पावर हो, उस मेरे को तो लगता है वो फिर roman reigns से भी ऊपर पहुंच जाएगा। <laughs> तो हाँ अभी तो खैर थ्योरी की राइवलरी दस बंदों से चल रही है ना, आगे चल के वो इजीली, मतलब आगे चल के पता है कैसा होगा, सर्वाइवर सीरीज में रॉ वर्सेस स्मैकडाउन नहीं होगा, it would be It's time for Theory versus SmackDown. <laughs> मतलब थ्योरी एक अलग ही ब्रांड बन चुका होगा। नहीं बनेगा तो फिर हम बनवाएंगे ना बोल बोल के। और यूट्यूब चैनल क्यों खोल रखा है, थ्योरी के लिए तो खोल रखा है। बाय the way इतनी प्रमोशन कर रहा हूँ ना बंदे को, उसको तो मेरे को पैसे देने चाहिए। <laughs> जॉन सीना डब्ल्यू डब्ल्यू फैन ने लिखा कि 2019 में summerslam में edge का रिटर्न, 2020 summerslam में roman reigns का रिटर्न, 2021 summerslam में लेसनर का रिटर्न एंड 2022 के summerslam में जेफ जैरेट का रिटर्न एज गेस्ट रेफरी। तो यस, आप लोगों की जो 2022 की तमन्ना थी वो भी कंप्लीट हो चुकी है। हालांकि थोड़ा डिसअपॉइंटिंग था कि रेफरी की तरह आ रहा है वो भी जेफ जैरेट, क्योंकि एक तरफ edge, एक तरफ लेसनर, एक तरफ Roman and then you have Jeff Jarrett. Disappointing तो है, बट डोंट वरी भाई, क्या पता ये सिर्फ एक स्टार्टर हो भाई, मेन कोर्स तो अभी बाकी है, अभी summerslam आने तो दो। थॉमस ने लिखा कि रोमन हम सबका बाप है, विद that sad emoji. <laughs> ये कितना ऑनेस्ट कोई कैसे बोल सकता है? ऐ-, ऐसा नहीं है कि झूठ है, मतलब लिटरली अगर आप wrestling फैंस को देखोगे जिस तरह से हमारी हरकतें हैं, रोमन हमारा बाप ही है। <laughs> पर ऐसा लिखना नहीं चाहिए था, बस ये है। अभिजीत दास ने लिखा है कि एक बात बताओ कि हर बार हील सुपरस्टार अपने आप को डिस्क्वालीफाई क्यों करता है चैंपियनशिप मैच में? चैंपियनशिप मैच चैंपियनशिप वाले ही रह जाएगी, लेकिन मैच तो हार जाएगा ना, क्योंकि मैच से घंटा फर्क नहीं पड़ता ना, उसको तो चैंपियनशिप रिटेन रखनी है, दैट्स ऑल दैट मैटर्स। और ऊपर से विलन का काम क्या होता है, जो विलन का काम क्या है कि उसको ना अच्छा नहीं दिखना किसी के सामने, उसके पास जो गोल्ड, उसके पास जो प्रॉपर्टी, उसके पास जो उसने कमाई हुई चीज़ है जो कि चैंपियनशिप है इस केस में, उसको प्रिजर्व रखना है और वो उसके लिए कुछ भी कर सकता है। एंड इसलिए उसने लूप होल ढूंढ रखा है कि हाँ अगर मैं ऐसा करूंगा तो डेफिनेटली मेरे पास चैंपियनशिप रहने वाली है और मेरे को थोड़ी और मोहलत मिल जाएगी विद दिस चैंपियनशिप, और उस बंदे से पिटाई भी कम खाने को मिलेगी। I think that is the reason. Karan Chipkar ने लिखा है कि कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, पता था कि सीना अपनी नाक इस मैच में क्यों ही डालेगा, और सीना आता तो भी फर्क नहीं पड़ता। ये तो खैर गलत है कि नहीं फर्क पड़ता, because I will tell you the long term vision of mine. अगर सीना इस मैच में आता तो there was a big probability कि वो स्ट्रीट प्रॉफिट्स को मैच जितवाता, विच मीन्स के ऊसोस मैच हारते, विच मीन्स के ब्लड लाइन का लॉस होता, विच मीन्स के roman reigns को गुस्सा आता, विच मीन्स के Roman Reigns versus John Cena दोबारा से देखने को मिलता। अभी अ-, अब अगर कोई बोल देना कि अरे नहीं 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 सही है सही है, सीना के रेफरी बनने से बहुत कुछ हो सकता था, तो फिर बताओ, क्योंकि इससे बढ़िया स्टोरी लाइन और क्या ही हो सकती है यार कि John Cena you know Roman Reigns के साथ दोबारा से मैच के लिए वो भी यहाँ से ऐसे इस तरीके से जाए। थॉमस ने एक बार फिर से लिखा कि अनइंटरेस्टेड होता है, डिसइंटरेस्टेड नहीं। हाँ हाँ है वेट, सही में क्या? I don't think so. भाई मेरी इंग्लिश को ना कभी ऐसे, एक मिनट मेरे को सर्च ही करने दो क्या लिखा है, डिसइंटरेस्टेड मीनिंग हैविंग और फीलिंग नो इंटरेस्ट इन समथिंग। <laughs> ऑल्सो अनइंटरेस्टेड। ठीक है, मतलब कोई नहीं जीता ना, दोनों हार गए और दोनों जीत गए, है ना। अनइंटरेस्टेड भी होता है, डिसइंटरेस्टेड भी होता है। डॉक्टर विमल कटरमल ने लिखा है कि means Roman is also a part timer now. Roman's age is 37 and Brock's age is 45. Then there is not any reason to blame Brock for being part timer if you don't blame Roman. Oh man, यार ये टाइप के लाइक wwe को एंटरटेनिंग रहने ही नहीं दे सकते, उसमें फालतू के लॉजिक्स घुसा के एंड you know एक सीरियस डिबेट टॉपिक बनाना है। वाई, क्या हम नाइन्थ क्लास में हैं क्या कि भाई एनवायरमेंटल स्टडीज़ पे अपने डिबेट आप फॉर में हो या अगेंस्ट में हो, भाई क्यों इतना सीरियस है? This is entertainment, specially scripted sports entertainment में हम लोग क्यों इतनी बकवासबाजी करते हैं यार? हम तो मजे के लिए बोलते हैं यार, और स्टोरी लाइन के हिसाब से चलो। अब ये भाई पूरा एज इतनी है brock lesnar का, brock lesnar इतना खाना खाता है, रोमन तो इतना कम खाता है, फिर भी brock lesnar ऐसे चल रहा है। ये क्या है? कैसे हम कैसे आगे बढ़े इस, इस, इस वाले एरा को हम कैसे आगे निकाले भाई? ये निकलेगा भी या नहीं? If Roman Reigns dash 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 then why not John Cena dash dash dash, if Brock Lesnar dash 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 then why not. ये then why not वाली बड़ी चीज बेकार लगती है। एंड मजे में हो तो अलग बात है, कोई दिक्कत ही नहीं है, बट जब सीरियसली कि हाँ भैया अब तू आ, अब तेरे को कोर्ट में घसीटूंगा मैं, <laughs> क्या है यार? ठीक है भाई मैं हार गया, ठीक है। रोमन क्या है, क्या बोलना चाह रहे हो? Roman Reigns part timer, हाँ भाई पार्ट टाइमर है, ठीक है। अभी क्योंकि मैंने बोल दिया तो अब तो पार्ट टाइमर बनना ही पड़ेगा roman reigns को, क्योंकि मेरी तो पत्थर की लकीर थी। ओह वाह, यही लास्ट कमेंट था। That's a very bad way to end the video. रुको मैं एक और कमेंट ढूंढता हूँ, अच्छे नोट पे एंड करेंगे वीडियो को। चलो इसी से कर लेते, थोड़ा एजुकेटेड कमेंट है। हर्षित सिंगल ने लिखा कि 92.8 really is a really bad percentile for JEE mains. No offence to him but 92.8 doesn't get you anything in JEE mains. Even I am close to it, at least 97 for something, and 99 plus is really what you call achievement. Okay, तो ये उस वाली वीडियो पे जिस पे मैंने परसेंटाइल और परसेंटेज में कंफ्यूज हो गया था और मैंने कहा था कि नहीं 92.8 तो बढ़िया ही है, एंड then बाद में कमेंट में बताया कि अबे नहीं भाई 92.8 बहुत बेकार है। Because for me मैंने कभी ये सब टेस्ट वगैरह नहीं दिए, मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट भी नहीं था, तो मेरे को तो लगा होगा 92, भाई 90 के ऊपर है तो बढ़िया ही होगा। मुझे क्या पता था यहाँ पे सचिन तेंदुलकर वाला ही सीन है कि भाई जब तक 100 नहीं आ रहे तब तक नहीं माना जाएगा, उसके पहले आउट हो रहे हो तो फिर तो गलत ही है। ठीक है भाई तुम लोग पढ़ो यार, 99 प्लस लाओ। मैं नहीं बोल रहा कि परसेंटेज या परसेंटाइल, खामखा फिर कहेंगे अबे परसेंटेज थोड़ी ना, वो परसेंटाइल थी, ये जो तू अब बोल रहा है ये परसेंटेज <laughs> नहीं नहीं मैं नहीं बोल रहा। <laughs> Anyways that's it for this video. Thank you for the comments जो कि आप भी लोग भेजते, because मेरे को हर बार मेरे को ऐसा लगता है कि यार अब तो नहीं होंगे ना अच्छे कमेंट, क्योंकि अब तो थक गए होंगे, लेकिन हर बार आ जाते हैं वीडियो बनाने लायक, तो उसके लिए thank you तो मैं जेन्युइनली बोलना चाहूँगा, क्योंकि कंसिस्टेंटली ऐसे कमेंट करना it's just incredible. Anyways that's it for this video. I hope you like this video. पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।